हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। MPPSC PRE 2023 में p series का आज हम चौदहवां भाग करने वाले हैं। टॉपिक का नाम है परमाणु अंतरिक्ष व वैज्ञानिक संस्थान। जितने भी मध्य प्रदेश सॉरी हमारे भारत के अनुसंधान संस्थान होंगे उनके बारे में हम पढ़ेंगे। पचास प्लस अनुसंधान संस्थान है। यूनिट सेवन का ये प्रमुख टॉपिक है। एमपीपीएससी प्रीलिम्स की जो यूनिट है वो दस यूनिट में डिवाइड की गई हैं। उसी का ये सातवां यूनिट का जो वीडियो मैं करवा रही हूँ। इसके अलावा जो ये p series का भाग है ये चौदहवां भाग है, मतलब p series का चौदहवां भाग हम आज हम कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला है भाभा परमाणु अनुसंधान संस्थान। भाभा परमाणु अनुसंधान संस्थान कहाँ है? मुंबई में है। और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। याद रखना, भाभा परमाणु अनुसंधान कहाँ पर है, जिसको वार्क भी बोलते हैं, और ये कहाँ पर है? उन्नीस सौ चौरा मुंबई में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। इसको वार्क भी बोला जाता है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ये ये भी इसका नाम है इंग्लिश में। आज MPPSC प्रीलिम्स का रिजल्ट आ गया है, जिनका हो गया है उनको बहुत बहुत बधाई, जिनका नहीं हुआ है वो बिल्कुल भी टेंशन ना लें, क्योंकि कम से कम पाँच आंसर, पाँच या चार ही क्वेश्चन के आंसर दो दो कर दिए हैं और साथ में डिलीट भी कर दिए हैं प्रश्न, जिससे कट ऑफ बढ़ गया है। और बहुत सारे स्टूडेंट का नहीं हुआ। मेरे ही बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो जिनका किसी का ओबीसी में सेवेंटी एट है उनका रह गया है, किसी का एट्टी है जनरल में है तो उनका एक नंबर से रह गया। मतलब एक एक नंबर से बहुत सारे लोग रह गए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट रह गए हैं। तो अभी आपके सामने दो हज़ार चौबीस की अपॉर्चुनिटी है, तो आप दो हज़ार चौबीस में दीजिए। ये मत सोचिए कि सीट कम है, सीट कम में ज़्यादा प्रॉफिट होता है, कम लोग एग्ज़ाम देते हैं, मेंस में भी ज़्यादा जल्दी और ज़्यादा क्लियरिटी से रिजल्ट आने का होता है। तो दो हज़ार चौबीस पर फोकस कीजिए। इसी कारण से मैंने अभी से ही प्रीलिम्स दो हज़ार चौबीस की क्लासेस स्टार्ट कर दी हैं और उसी का ही ये चौदहवां भाग है। केवल आप वीडियो वीडियो पर ही फोकस करेंगे तो भी आपका बहुत अच्छे मार्क्स आ पाएंगे। पिछली बार बहुत सारे स्टूडेंट ने हमारे टेस्ट से, हमारे नोट्स से प्लस वीडियो से तैयारी की थी, जिनका भी सिलेक्शन हुआ है। दूसरा है उच्च उन्नतांश अनुसंधान प्रयोगशाला, जिसको हम दिहार बोलते हैं, वो कहाँ पर है? तो उच्च उन्नतांश अनुसंधान प्रयोगशाला जिसको दिहार बोलते हैं वो गुलमर्ग में है। गुलमर्ग कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरसठ में। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है शिमला। इंदिरा गांधी परमाणु अनु फ्रेंड्स कमेंट करके बताइएगा कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री और हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन कौन है। सभी लोग कमेंट जरूर करके बताइएगा हिमाचल प्रदेश में कौन मुख्यमंत्री हैं अभी वर्तमान में और राज्यपाल कौन है। सभी लोग कमेंट कीजिएगा जिनको भी मेरे वीडियोस पसंद आते हैं। अगला है इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। ये कहाँ पर है? कलपक्कम में। कलपक्कम कहाँ पे है? तमिलनाडु में है।
तमिलनाडु की कैपिटल त्रिवेंद्रम है। तो इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। अगला है कैगा परमाणु ऊर्जा स्टेशन। जो कैगा परमाणु ऊर्जा स्टेशन है उसकी स्थापना 2000 में हुई थी और ये कहाँ पर है? ये कर्नाटक के कैगा नाम की जगह पे है। तो याद रखिएगा कहाँ पर है? कर्नाटक में। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? कर्नाटक की कैपिटल है बेंगलोर। अगला है मद्रास परमाणु ऊर्जा स्टेशन। मद्रास का कहाँ पे होगा? मद्रास में ही होगा। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी मद्रास परमाणु ऊर्जा स्टेशन की। न्यू है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। अगला है काकरापार परमाणु ऊर्जा ऊर्जा केंद्र। जो काकरापार परमाणु ऊर्जा केंद्र है वो गुजरात में है। इसकी स्थापना कब हुई थी काकरापार की? तो काकरापार की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। काकरापार की कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी काकरापार की। काकरापार कहाँ पर है? काकरापार गुजरात में है। अगला है नरोरा परमाणु ऊर्जा स्थित है। नरोरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना हुई और ये कहाँ पर है? नरोरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन ये उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश में एक नरोरा नाम की जगह है जहाँ पर नरोरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन है। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला है राजस्थान परमाणु ऊर्जा स्टेशन। ये राजस्थान में रावत भाटा के नाम से है और राजस्थान के रावत भाटा नाम की जगह पर है। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर में। अगला है uranium corporation of India limited. Uranium corporation of India limited की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? झारखंड के सिंहभूमि में। तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन कहाँ है? तारापुर एक मुंबई में एक जगह है, वहाँ पर है मुंबई में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन की उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। अब हम पढ़ने वाले हैं भारत के प्रमुख अंतरिक्ष विभाग के अधीन जो संस्थान है उनकी सूची। पहला है Thumba equatorial rocket launching centre. Thumba equatorial और रॉकेट लॉन्चिंग सेंटर की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? तिरुवनंतपुरम के थुम्बा में इसकी स्थापना हुई थी। कब? उन्नीस सौ बासठ में। दूसरा है ISRO satellite centre. ISRO satellite centre की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। तो बेंगलुरु, कर्नाटक के बेंगलुरु में हुई थी। अगला है अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र। अंतरिक्ष इसको एस एस सी भी बोलते हैं, मतलब स्पेस एप्लीकेशन सेंटर। इसका मुख्यालय गुजरात के अहमदाबाद में है और इस अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। अब हम भारत के अंतरिक्ष वैज्ञानिक और तकनीकी संस्थान देखते हैं। सबसे पहला है हरिकोटा। हरिकोटा की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। ये कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी जिसको एम सी एफ भी बोलते हैं, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। और मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी कहाँ पर है? कर्नाटक के हासन में है। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बयासी में।
अगला है विक्रम साराभाई स्पेस केंद्र। विक्रम साराभाई स्पेस जो सेंटर है उसकी स्थापना कब हुई थी? इस विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की स्थापना उन्नीस में हुई थी। ये कहाँ पर है? केरल के तिरुवनंतपुरम में है। कहाँ पर है? केरल के तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कब बना था? उन्नीस में बना था। अगला है भारतीय पेट्रोलियम संस्थान। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान की स्थापना ये भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ पर है? सॉरी, तो भारतीय पेट्रोलियम संस्थान है देहरादून में। कहाँ पर है भारतीय पेट्रोल पेट्रोलियम संस्थान? देहरादून में। इसके बाद राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? इसको बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट भी बोलते हैं। ये कहाँ पर है? तो वानस्पतिक है लखनऊ में। और जंतु का आपसे पूछें तो वो है कोलकाता में। वानस्पतिक अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? लखनऊ में है। अगला है केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान। ईंधन अनुसंधान संस्थान राजस्थान के पिलानी में है। ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? राजस्थान के पिलानी में। चमड़ा अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? चेन्नई में। इसके बाद भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर कहाँ पर है? मुंबई में है Bhabha atomic research centre. Indira Gandhi परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है? कलपक्कम तमिलनाडु में है, अभी हमने ऊपर पढ़ा। अगला है तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन कहाँ है? मुंबई में है। केंद्रीय खनन, खनन के जितने भी काम होते हैं वो बिहार में, बिहार से जो अलग होके बना है झारखंड एक नवंबर 2000 को, वहीं पर ही होते हैं, तो वहीं पर ही है केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान। इसके बाद एक केंद्रीय भवन अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो भवनों का अनुसंधान केंद्र है रुड़की में। कहाँ है? रुड़की में। इसके बाद एक केंद्रीय औषधीय अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र है लखनऊ में। कहाँ है? लखनऊ में। पर्यावरण इंजीनियर अनुसंधान संस्थान कहाँ है? पर्यावरण इंजीनियर अनुसंधान संस्थान है नागपुर में। कहाँ है पर्यावरण इंजीनियर अनुसंधान संस्थान? नागपुर में है। कैगा एटॉमिक पावर प्रोजेक्ट केंद्र कहाँ है? तो कैगा का जो एटॉमिक पावर केंद्र है वो कर्नाटका में है। कहाँ पे है? कर्नाटक में। और काकरापारा कहाँ पर है? काकरापारा गुजरात में है। नाभिकीय ईंधन परिषद कहाँ पर है? नाभिकीय ईंधन परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? तो नाभिकीय ईंधन परिषद का मुख्यालय हैदराबाद में है। भारतीय रेयर निगम लिमिटेड कहाँ पर है? भारतीय रेयर निगम लिमिटेड है मुंबई में। भारतीय अर्थ मूवर्स लिमिटेड कहाँ है? भारतीय अर्थ मूवर्स लिमिटेड है उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई, बेंगलुरु में है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कहाँ है? गोवा शिपयार्ड लिमिटेड बेंगलुरु में है, उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापना हुई। मझगांव डाक लिमिटेड कहाँ पे है? मझगांव डाक लिमिटेड मुंबई में है। कब स्थापना हुई? 1960 में।
आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, ये मेरे एमपीपीएससी प्रीलिम्स के नोट्स हैं। जैसे कि एमपीपीएससी पीएससी का जो प्रीलिम्स का सिलेबस है वो 10 यूनिट में डिवाइड है, उसी प्रकार ये 10 यूनिट के अलग अलग बुकलेट आपके लिए दी गई हैं। साथ में एक करंट अफेयर्स की बुकलेट है, ऐसे टोटल 11 बुकलेट है एमपीपीएससी प्रीलिम्स की। ये थ्योरी नोट्स हैं, बहुत ही शानदार इजी लैंग्वेज में हैंड रिटन इनको तैयार किया गया है। आपको एक एक टॉप टॉपिक पढ़ने में बहुत अच्छा लगेगा और आपको याद भी जल्दी हो जाएगा। ये टोटल ग्यारह बुकलेट हैं। ये आप अगर सॉफ्ट कॉपी लेना चाहते हैं तो सॉफ्ट कॉपी भी अवेलेबल है, मतलब पीडीएफ में। अगर आप इसकी हार्ड कॉपी लेना चाहते हैं, मतलब हार्ड कॉपी आपके घर आएगी तो छः से सात वर्किंग डेज़ में वो भी आ जाएगी। तो ये यूनिट वाइज थ्योरी नोट्स हैं। साथ में आप हमारे ये प्रीलिम्स बारह हज़ार प्रश्नों का ब्रह्मास्त्र भी ले सकते हैं। जैसे कि वो थ्योरी नोट्स हैं यूनिट वाइज, ये एमसीक्यू हैं यूनिट वाइज, मतलब हर यूनिट के बेस्ट एक हज़ार एमसीक्यू इसमें निकाले हैं। एक हज़ार बेस्ट एमसीक्यू का ये संग्रह है। बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार ये संग्रह है। तो अगर आप हमारे ये नोट्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये बहुत ही शानदार, मतलब जो बेस्ट हर यूनिट का होता है वो इसमें निकाला है, चाहे यूनिट सेवन हो, चाहे एट हो, चाहे वन हो, चाहे टू हो, चाहे करंट अफेयर हो। साथ में दो हज़ार करंट अफेयर्स के भी आपको क्वेश्चन दिए जा रहे हैं। इसके साथ हम आपको एक ग्रुप भी प्रोवाइड कराते हैं एमपीपीएससी प्रीलिम्स के नोट्स के साथ और ग्रुप टेस्ट के साथ। उसमें आपको तैयारी करवाते हैं। हर रोज़ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह दिया जाता है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए जाते हैं, कोई महत्वपूर्ण करंट से कोई संबंधित न्यूज आती वो दिया जाता है। हर मंथ का करंट अफेयर्स की पीडीएफ यहाँ पे दी जाती है। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ में अगर आप हमारा एमपीपीएससी 2024 का संपूर्ण पैकेज लेना चाहते हैं तो भी आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसमें प्रीलिम्स की ग्यारह बुकलेट मिलती हैं, प्रीलिम्स की प्रैक्टिस सेट में तीन बुकलेट मिलती हैं और मेंस की मुख्य परीक्षा की चवालीस बुकलेट मिलती हैं, जिसमें बारह बुकलेट तीन नंबर, बत्तीस बुकलेट पाँच और ग्यारह नंबर और पच्चीस व्हाट्सएप के ग्रुप तैयारी के लिए दिए जाते हैं, जहां पर अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए जाते हैं। तो ये जो हमारे मेंस के नोट्स हैं वो हैंड रिटन हैं और प्रश्नोत्तर श्रृंखला में है, फ्लो चार्ट डायग्राम सहित है। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने आपका नंबर मेरे पास व्हाट्सएप पर अभी तक सेव नहीं कराया है तो सेव भी करा दीजिएगा। तो ये हमने पढ़ा। अब हम पढ़ने वाले हैं भारत के प्रमुख परमाणु विद्युत गृह। तारापुर परमाणु विद्युत गृह कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। नरोरा परमाणु विद्युत गृह कहाँ पर है? यूपी में है। नरोरा, नरोरा यूपी के बुलंदशहर में है। काकरापारा परमाणु विद्युत गृह कहाँ पर है? काकरापारा परमाणु विद्युत गृह गुजरात में है। इसके बाद है केंद्रीय भवन अनुसंधान। अभी हमने पढ़ा था केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान रुड़की में है। केंद्रीय औषधीय संस्थान कहाँ है? तो केंद्रीय औषधीय संस्थान लखनऊ में है। कहाँ है? लखनऊ में।
खनन और ईंधन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? धनबाद में। ये बहुत महत्वपूर्ण है। सड़कों का अनुसंधान संस्थान कहाँ है? सड़क अनुसंधान संस्थान दिल्ली में है। सड़क अनुसंधान संस्थान कहाँ है? दिल्ली में है। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ है? देहरादून में है। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ है? पुणे में है। फ्रेंड्स, आपने अगर मेरा व्हाट्सएप पर आपका नंबर सेव नहीं कराया है तो six two six zero one nine zero nine double four पर अपना नंबर सेव करा दीजिए, हाई लिखकर यहाँ भेज दीजिए और अपना नंबर सेव करा दीजिए। आपको स्टेटस के थ्रू भी बहुत सारे क्वेश्चन याद होते रहेंगे। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर का लिंक मिल जाएगा, तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। दिसंबर मंथ की करंट भी तैयार हो चुकी है, बीस रुपये में आप उसकी पीडीएफ भी परचेस कर सकते हैं। एमपी के लिए डेली करंट अफेयर्स में लेके आ रही हूँ, डेली के वीडियोस आ रहे हैं, अगर नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिएगा। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ है? देहरादून में है। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ है? पुणे में है। भारतीय रासायनिक प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ है? भारतीय रासायनिक प्रौद्योगिकी संस्थान है हैदराबाद में। खनिज पदार्थ प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ है? तिरुवनंतपुरम। देखो, भारतीय रासायनिक प्रौद्योगिकी संस्थान है हैदराबाद में, खनिज पदार्थ प्रौद्योगिकी संस्थान है तिरुवनंतपुरम में। राष्ट्रीय मलेरिया अनुसंधान संस्थान कहाँ है? मलेरिया अनुसंधान संस्थान दिल्ली में है। मलेरिया अनुसंधान संस्थान कहाँ है? दिल्ली में। और केंद्रीय आलू संस्थान कहाँ पर है? शिमला में है। राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान कहाँ पे है? राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान है बेंगलोर में। Uranium corporation of India limited कहाँ पर है? Uranium corporation of India limited Singhbhum में है। फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी कहाँ है? अहमदाबाद में है फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी। फ्रेंड्स, इसकी पीडीएफ हमारे प्रीलिम्स के ग्रुप में कल भेज दी जाएगी, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। बाकी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.